प्रभु श्री राम की नगरी अयोध्या में भव्य राम मंदिर के उद्घाटन और रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की तैयारी जोरों पर है, जहां नया बनकर तैयार हुआ महर्षि वाल्मीकि इंटरनैशनल एयरपोर्ट अयोध्या धाम भी देशों में कई जगह से उड़ान सेवा देने के लिए तैयार है। यही वजह है कि 22 जनवरी की कार्यक्रम के मद्देनजर अभी तक 40 से अधिक चार्टर्ड फ्लाइट की लैंडिंग के निवेशक आ चुके हैं, लेकिन अब यहां के निवेशक को अब ये आंकड़ा 100 के करीब तक पहुंचने की उम्मीद है। वरिष्ठ अधिकारियों के मुताबिक ये सभी निवेदन विभिन्न सेक्टर के प्रभावशाली लोगों की तरफ से आए हैं। इनमें राजनीतिक, कॉरपोरेट जगत, सेलिब्रिटीज, विदेशी मेहमान शामिल हैं। अयोध्या में एयरपोर्ट अथॉरिटी अधिकारियों की तरफ से हरी झंडी मिलने के बाद अल्ट्रा लग्जरी प्राइवेट जेट जैसे 10 सीटर दसोल्टर फैल्कन 2000, एम्ब्रियर 135 एलआर और Legacy 650, Cessna, Beechcraft Super King Air 200, Bombardier यहां पर आएंगे। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के महासचिव चंपत राय और अयोध्या एयरपोर्ट के डायरेक्टर विनोद कुमार गर्ग ने रविवार को मुलाकात कर 22 जनवरी के दिन एयरपोर्ट पर विमान की आवाजाही की तैयारी को लेकर चर्चा की। विनोद कुमार ने इस दौरान बताया कि कार्यक्रम के दिन करीब 100 चार्टर्ड फ्लाइट्स के आने की संभावना है। अभी नए बने इस एयरपोर्ट पर इतनी बड़ी मूवमेंट को संभालना काफी चैलेंजिंग टास्क है, लेकिन हम इसके लिए तैयारी कर रहे हैं और अतिरिक्त ग्राउंड स्टाफ को भी लाया जा रहा है।
एक्चुअली जो प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम है उसमें उसकी व्यवस्थाओं को लेकर के ही मैंने मुलाकात की थी, क्योंकि हमारे ऊपर भी प्रेशर है। उस दिन बहुत सारे जहाज, बहुत सारे जो चार्टर्ड प्लेन्स हैं वो आने वाले हैं, उसको लेकर के ही बस मुलाकात थी, समीक्षा बैठक।
जी, क्यों क्योंकि हम देख रहे हैं कि वीआईपी इसका वाले वक्त में।
बिल्कुल आने वाले वक्त में बहुत सारी उड़ानें होंगी और उम्मीद है कि अहमदाबाद से और अकासा एयर ने भी हमसे संपर्क किया है और इस दौरान जो प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम है, बहुत सारे चार्टर्ड प्लेन्स हमसे संपर्क में हैं जो कि इस दौरान यहाँ आएंगे और उनकी व्यवस्थाओं के लिए ही आज अंतर्राष्ट्रीय दर्जा हमारे एयरपोर्ट को मिला हुआ है ऑलरेडी और इसके लिए आगे आने वाले, क्योंकि अब देश विदेश से यात्री आने हैं, प्रभु श्री राम की नगरी है, तो उसको लेकर के सारी व्यवस्थाएं हमें करनी है।
जी। आने वाले वक्त को लेकर। जी। जी।
बस एक्चुअली हमारे लिए भी बहुत चुनौतीपूर्ण कार्य है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि लगभग 100 उड़ानें उस दौरान संभावित हैं, तो उनकी सारी व्यवस्थाओं को लेकर हमारे लिए बहुत बड़ी चुनौती है ये भी।
राय जी।
तो दिन रात हमें शायद एयरपोर्ट को चलाना पड़ेगा पूरे चौबीसों घंटे, तो उनकी व्यवस्थाओं के लिए मैंने हिसाब से मतलब लगभग मैंने आपको बताया कि अभी सभी लोग संपर्क में हैं और अभी बहुत सारी उड़ानें हमारे संपर्क में और आने वाली हैं, संभावित है।
तो अभी जो आए हैं उनके लिए मैंने अभी थोड़ी व्यवस्थाओं के लिए समीक्षा बैठक।
एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अनुसार अयोध्या में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की फ्लाइट और उनके साथ अन्य विमानों को प्राथमिकता दी जाएगी। इसके अनुसार ही एयरपोर्ट पर स्पेस और लैंडिंग की अनुमति दी जाएगी। प्राण प्रतिष्ठा के दिन 22 जनवरी को 24 घंटे फ्लाइट सेवाएं जारी रहेंगी। कोहरा होने और अंधेरा होने पर भी फ्लाइट सर्विस जारी रहेगी। इसके साथ ही अयोध्या से उड़ान भर रही और लैंड कर रही कमर्शियल फ्लाइट भी 22 जनवरी के दिन शेड्यूल होने पर ऑपरेट करेगी। अभी शुरुआती तौर पर यहां इंडिगो और एयर इंडिया एक्सप्रेस ने विमान सेवा शुरू की है, लेकिन जल्द ही अकासा एयरलाइंस भी शामिल होगी। बता दें कि 22 जनवरी को अयोध्या के राम मंदिर में भगवान राम का प्राण प्रतिष्ठा होना है, जिसकी तैयारी अयोध्या में जोरों से चल रही है। Bureau report, Punjab Kesari TV.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।